तो गायज आज हम मंनेक्स ट्टॉपिक स्टाट करते हैं वाइबरेशनल रोटेशनल स्पेक्टरा लास्ट टूडीयो में हमने आन्हारमोनि चीटी पढ़ी थी नब रोटेशनल स्पेक्टरा तो यहां पर रोटेशनल corruptoreशनल स्पेक्टराथot 그리고 n-harmonicity के case में मेरा वहाँ पर एक टामूर मैनस हो गई थी तो यहाँ पर जब हम vibrational rotation spectra पढ़ते हैं तो इस case में हम n-harmonicity consider करते हैं तो यहाँ पर मेरी value कहाएगी v plus 1 by 2 omega e minus v plus 1 by 2 का whole square omega e x e plus and rotation के लिए b j into j plus 1 ठीक है तो मेरी e कहाई मेरी e total इसे हमें याद रखना और इसके बागे पूरा अपना derivation निकाल लेंगे vibration rotational spectra का तो यहाँ पर इस case में क्यों होता है जब हम इन दोनों की खटा study कर रहे हैं तो इस case में मेरा graph हम की समच तरह से समच सकते हैं मालू मेरा इक यह इस तरह ग्राफ था यह वाला पूरा लेवल विसकुस तरह मतलब मेरा मुल्किल जब 0 से 1 पर जा रहा है vibration के case में है और मैरी यह क्यों बनाए है यह मैं इसलिए बनाए है क्योंकि यह यहाँ पर क्या है मेरे जे 0 1 2 3 4 1 2 3 4 टीक है इसे मैं लिख देती हूं जे और इसे मैं लिख देती हूं जे डाइश ठीक है तो अब समझ में आगा आपको यह पूरा तो क्या है मेरा वी है लेकिन इसके अंदर रोटेशनल हो रही है तो यहाँ पर यह सारे लेवल्स बनाए है यह मेरे जे की वैल्यूज है अगर हम यहाँ पर इसके सेलेक्शन रूल की बात करें तो सेलेक्शन रूल की हम जैसे हमने पढ़ा था वैब्रेशन में वैब्रेशन में मेरा सेलेक्शन रूल की आया था डेल्टा वी स्कॉस्टू प्लस माइनस वन तो उसे तरह जैसे मेरा डिटेशन में डिटा जे कहता प्लस माइनस वन तो यहां में इनके सलेक्शन रूल सेम ही रहते हैं यहां पीछे बड़ेते हैं तो यह इसमें कोई ज्यादा कुछ ज्यादा कॉन्फिजन वाली बात नहीं है तो जो मुली याद रखना कि जब वाइबरेशन रूटेशन स्पे पिक है वह हमें बढ़ना है तो अब मैंने आपको यह ग्राफ भी बना के दिखाए जिसमें अपने को आपको अलग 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 अनरजी लेवल्स पताएं अब मैं इसे थोड़ा इलाबोरेट करके बनाएंगी ठीक है तो मैंने यह बना दिया है तो बिलकुल उसी तर नॉर्मल जो वाइब्रेशन पढ़ा था तो मेरा मॉलक्यल V0 से 1 पे जा रहा था लेकिन अगर हम दोनों के कठ़ा स्टरी करें तो मेरा मॉलक्यूल V0 से V1 पर जाएगा ही जाएगा लेकिन उस वक्त वो जे 0 से जे 1 पर जाएगा है ना जे 1 से जे 2 पर कुछ इस तरा से हैं आपे चिंजिस आएंगे तो मतलब यहां भी आपे दोनों के कठा स्टेडी करेंगे तो यहां भी मैंने क्या लिखा है जे 01234 ऐसे लेवल्स हैं और यह जे डैश माल लेंगे विसे जे डैश 01234 up to so on अब यहां पे सबसे मारा में काम देटाओ निकालने चांगे और वी वाली मतब जब मेरा V1 हो ठीक है और J' वाली वाली वाल्यू तो इसका मतलब E final mechanics सकती हूँ Vibrational plus rotational ठीक है मतलब ऐसी लिखूंगे मैंसे E final minus E initial E final क्या Vibrational plus rotational और E initial क्या Vibrational plus rotational यहां पे हम यहां पे हम यहां पे हम एक चीस तो confirm है कि मेरा molecule V0 से V1 पे जा रहा है तो मैं यहां पे V की जो value आएगी मैं उसको 0 और 1 से consider करूँगी लेकिन जो J की value होगी मैं वहां पे J और J' ही लिखूँगी ठीक है मतलब जैसे कि मेरा delta E है मुझे final Y निकालने है final वाली में मेरा molecule क्या है final वाली मेरा molecule क्या है V1 है और J' है तो इस case में मेरा vibration क्या आएगा मेरा vibration आएगा V क्या है V plus 1 by 2 होता है ना इस सारी vibration के value तो V क्या है 1 है XE इसमें plus क्या करेंगे rotational वाली, rotational वाली में B J into J plus 1 लेकिन मैं यहां पे J की value को put नहीं करूँगी मैं यहां को J को J' consider करूँगी क्योंकि उपर वाली J' थी निचे वाली J थी तो B J' J' प्लस 1 ठीक है यह वाली पूरी value एक होगी मेरी final इसमें से मुझे minus करनी है initial वाली तो initial वाली क्या हैगी 0 plus 1 by 2 omega E minus 0 plus 1 by 2 का whole square omega XE plus B initial वाली के लिए J है normal तो B J into J plus 1 okay so guys मैंने यहां पे एक अलग पेस पे मैंने इसका पूरे derivation solve किया है तो अगर आपको ऐसी देख नो ता प्लीज देख लीजिए वरना मैं यह ही suggest करूँगी कि आप घुद से इसको solve किया क्या काफी बड़ी है और क्या पता SETS paper में भी आ जाती है तो आप कहां से देखोगे ठीक है निक फिर भी एक बर हम देख लेते हैं तो यह वाली value मैंने लिखी E finder वाली value मैं लिखी इनिश वाली तो इसको अच्छे से लिख दिया मैंने अब यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से और भी खोल दिया है B, J into A, इसको minus का sign हट चुका है minus का sign मतलब जो change हो गया ना अब यहाँ पे मैंने B, J वाली value को इक ट्था कर लिया और यह वाली value को इक ट्था कर लिया अब इनको solve किया है वस इनको वही L से हम लेके काट तो इसको आगे solve किया है solve करने के बाद मेरी E की value बनी है omega 0 plus B, J dash minus J into J plus J dash plus 1 so मैं यहाँ पे लिख दिया है कि जब हमने इसको solve किया तो मेरी value यह आई थी और यहाँ पे हम क्या करते हैं जो यह value मेरी value है इस पूरी value को हम थोड़ा short कर लेते हैं इस पूरी को हम लिख लेते हैं omega 0 क्या लिख लेते हैं omega 0 ठीक है तो मेरा main formula यह आ चुका है vibrational rotational energy का सबसे main formula यह ही है ठीक है यही से अब हमागे सारी study करेंगे कि levels जब change हो रहे हैं तो जो value क्या आ रही है मतलब मैरी कुन से energy होगी जब मेरा molecule V0 से V1 पे जा रहा था तो उस वक्त मेरे जो delta E आएगा वो जी आएगा ठीक है यहाभी हमने already V0 V1 put कर लिया था है न बस J की value हमने छोड़ी थी तो हम यहाभी हम J की value को put करकर answer निकालेंगे सबसे पहले अभी हमने बात की delta J का selection rule यह होता है ठीक है तो delta J का selection यह होता है तो delta J का मतलब क्या है J final minus J initial J final क्या था J final था J dash सबसे ज़्यादा इंपोर्टन रिलेशन है यह हम नॉमबर पढ़ते है कि delta J equals to plus minus 1 बनाता है लेकिन अगर हम इसे अच्छे तरह से खोल के लिखें J dash मतलब J final minus J initial और J final क्या था J dash था और initial क्या था J dash minus J equals to plus minus 1 इसका मतलब J dash minus J एक बर तो आएगा plus 1 और J dash minus J एक बर आएगा minus 1 इसका मतलब यह हुआ ठीक है तो बस इब इसे solve करना है कैसे अभी मेरे delta E क्या थी omega note plus B J dash minus J J plus J dash plus 1 यह आए थी ठीक है तो यहाँ भी सबसे पहले consider करके चलेंगे हम plus value value मतलब यह वाली value कि जब मेरा J dash minus J क्या होएगा plus 1 तो उसका मेरी J dash की value क्या आएगी 1 plus J यह आएगी ना ठीक है तो value put कर दो delta E is equals to omega note plus B into 1 plus J minus J 1 plus J plus J plus 1 यह आएगी ना ठीक है जब बस इसे solve करना solve करके answer क्या जाएगा omega note plus B into 2J plus 2 तो मतलब delta E is equals to omega note plus 2B J plus 1 ओके फिर अब सेक्ड़ वाली consider कर लो जिसमें हमने D dash minus J को क्या लिया था minus 1 लिया था plus value value निकाल लेते हैं J की value क्याएगी 1 plus J यह आएगी तो बस यहापे भी same put करो delta E is equals to omega note plus B into J dash minus 1 minus J dash and 1 minus J dash minus plus J dash plus 1 ठीक है तो delta E की value हाजाएगी मेरी end result निकाल देते हूँ क्याएगा omega note minus 2B J dash plus 1 ठीक है में पस दो relation आगे एक ही relation है एक ही relation है note करण दोनों बाते में common क्या है यहाँ पर सब से बढ़े difference क्या है यहाँ पर minus है और यहाँ पर plus है यहाँ पर minus है दूसरा यहाँ पर J है तो यहाँ पर J dash है वैसे normal value निसे कोई फरक निपढ़ता है अगर हम इसे direct मतलब ऐसे assume करके चलते है तो यहाँ पर कोई फरक निपढ़ता है J और J dash से अगर normal बात करूँ मैं ठीक है अगर मेरा पर मेरा प्लस फरक निपढ़ता है समयज में आगे ना मैं पूरी value को x लिक रही है तो मेरा क्या मनेगा डिल्टा e is equals to omega 0 plus x and omega 0 minus x तो अब हमें यहाँ पर conclusion मिलता है कि अगर मेरा normal मेरा molecule इसतना से मतलब omega 0 तो अगर वहाँ पर मेरी x value increase हो रही है अगर मेरा plus x हो रहा है अगर मेरा x plus हो रहा है तो मेरी value इस तरफ से जा रही है मतलब यहाँ पर मेरी क्या रही है high frequency मुझे मिल रही है लेकिन अगर मेरा जब minus x हो रहा है तो मुझे वहाँ पर low frequency मिल रही है मतलब यहाँ पर delta e क्या था omega 0 minus x e x लिगा था हमने और यहां पर delta is close to omega not plus x यह value थी और एक बात और note करो कि जब मेरा omega not plus x कब आया था जब आया था जब मेरा delta j plus 1 था और मेरा omega not minus x कब आया था minus value कब आया थी जब मैंने delta j को minus 1 consider किया था तो बस इसको अगर आपको यह समझ में आ गई तो आपको पूरा topic समझ में आ चुका है क्योंकि इसके बाद हमें पूरा का पूरा derivation करेंगी इनकी values पूट करकी तो यह समझ में आगी आपको कि अगर मेरे delta j minus 1 लिया तो मेरी value इस तरफ चाहेगी अगर मेरे delta j plus 1 लिया तो मेरी value इस तरफ जाहेगी जहाँ पर मेरी frequency increase करेगी और इस case में मेरी frequency decrease करेगी तो मैंने यहाँ पर एक graph बनाया है ठीक है तो मैं तो graph ही type है जहाँ पर इसे हमने पीशे show किया था था ना कि V0 और V1 पर मारा molecule कर रहा है तो उस case में हमने यहाँ पर वो rotational levels बनाया थे है रोटेशनल लेवल J 0 1 2 3 4 5 & J dash 0 1 2 3 4 & 5 अभी हमने consider कि यहाँ पर जब delta j plus 1 था तो मेरी vibration इस तरह आ रही थी लेकिन अगर जल्टा j minus 1 है तो मेरी frequency उस तरफ चा रही थी तो मैंने इस तरफ ऐसी लिख दिया इसको delta j इस तरफ लिख दिया delta j minus 1 इस तरफ लिख दिया अब भी इसको यहाँ पर study करके चलते हैं अब यहाँ पर मैंने का delta j is equals to minus 1 delta j is equals to minus 1 का मतलब क्या था कि j dash minus j का आएगा minus 1 आएगा मतलब मेरी j की value का आएगी 1 plus j dash एक एक स्टेप्स अच्छे से समझ लेना ठीक है तो इस case में अगर मैं बात करूँ अगर मेरा molecule j is equals to 0 पे है मेरी j की value का आई 1 plus j dash अगर मेरा molecule j 0 पे है तो उस case में मेरा j dash का आएगा minus 1 which is not possible ठीक है लेकिन अगर मेरा molecule j is equals to 1 पे है तो मेरी j dash की value का आएगी पुट कर ते रो बस इसमें j dash आप इसको छोड़ी दो ठीक है इसको consider ने मत कर उसमें confusion हो जाती है अगर हमारा naturely initial state का है j ऊपर का है fine j dash तो मेरा molecule j से j dash पे जाएगा तो मैंने consider कर लिया अगर मेरा molecule j 0 पे है तो मेरा molecule j dash में minus 1 पे जाएगा जो कि कोई level होता ही नहीं है minus 1 तो है ना तो ये not possible फिर अगर मेरा molecule at j 1 पे है तो मेरा j dash के आएगा तो मेरा j dash 0 आएगा और अगर मेरा molecule j 2 पे है तो मेरी j dash final वाली वो कहां पहुंचेगा वो पहुंचेगा 1 पे और अगर मेरा molecule j 3 पे है तो मेरा j dash final पे कहां जाएगा molecule 2 पे पहुंच जाएगा तो इन केस से आपको एक चीछ समझ में आ रही है कि कभी भी मेरा molecule zero level से start नहीं करेगा समझ में आ रहा है कि मेरा molecule zero level से start नहीं करेगा मेरा molecule level one से start करेगा और zero level पे ठीक जाएगा मतलब मेरा molecule यहां होगा और वो कब जाएगा one sorry yes zero पे जाएगा जब मेरा molecule one पे है जब मेरा molecule j1 पे है तो j dash में वो zero तक वाईब्रेट rotation करेगा तो जब 1 से तो 0 तक वरेगा और जब 2 लिया था हमने तो वो 1 पे जाएगा और जब 3 लिया तो वो 2 पे जाएगा समझ में आया यह आपके बुक में दिया होगा मुझे लगता है काफी बच्चों को समझ में नहीं आता है क्योंकि इसमें थोड़ा confused सा करगा काफी जादा mixed चीज़ ने करकी है तो इसका मतलब यह है कि हमारा molecule कभी भी J0 से start नहीं करेगा in the case of delta J equals to minus 1 अगर वो इस तरफ shift कर रहा है तो मतलब मेरा J dash minus J के आएगा plus 1 आएगा तो मैं consider करके चलती हूँ मेरा molecule J0 पे है तो मेरा J dash के आएगा अगर मेरा molecule J1 पे है तो मेरा J dash के आएगा minus 1 2 ठीक है अगर मेरा molecule J equals to कहां से है J equals to 2 पे है तो मेरी J dash के आएगी 3 समझ में आ रहा है यहाँ पूट करते है रहो तो यहाँ पे इसका मतलब जब मेरा delta J equals to plus 1 पे है तो मेरी value possible है कि molecule 0 से start करेगा और किस पे जाएगा 1 पे जाएगा तो मतलब 0 तो यह हुआ और 0 स्टार्ट के कहां जाएगा 1 पे जाएगा 1 से 2 पे and 2 से 3 पे तो इस case में मेरा क्यादा है इस case में तो मेरा अगर molecule 1 level पे था तो अउपर जाके वो molecule 0 level पे जा रहा था और इस तरह से decrease करा था मतलब अपने level लेकिन है अगर मेरा molecule 0 पे था तो वो 1 पे जा रहा है 1 पे है तो वो 2 पे जा रहा है 2 पे है तो वो 3 पे जा रहा है ठीक है आपको यह कफे अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि आपके बुक में graph किस तरह से दिये होते हैं और किस तरह से उनके levels बनाए होते हैं ठीक है अब हमने यह तो निकाल लिया J अब हमें निकाल लिया energy energy मतलब कि जब मेरा molecule 0 पे है या 1 पे है या 2 पे है तो मैंने भी दो formula पढ़े थे हमारे omega 0 plus 2b j plus 1 और दूसरा पढ़ा था omega 0 minus 2b j dash plus 1 ठीक है दो value हमने पढ़ी है ठीक है अब मैं यहाँ पे क्या करते हूँ मैं यहाँ पे consider करके अब यहाँ पे हम क्या करते हैं अब हम आपस दो value है एक first value और एक second value पहला हम first value को solve करते हैं first value में कुछ cases बना लेती है delta e equals to omega 0 plus 2b तीन case बना लेती है तो तीन निकाल लेते हैं values निकालते हैं मैं जे की value जे मेरी 0 थी तो मेरा क्या है गा 0 plus 1 मतलब 2b आ गया ठीक है तो omega 0 अगर मेरी जे की value 1 आती है तो 2b plus 1 plus 1 2 तो क्या जेगा 4b delta e क्याएगा omega 0 प्लस अगर मेरी 2 आती है तो 2 put कर दो 2 plus 1 3 3 to 6 क्या जेगा 6b तो इसा मेरी first equation जब मैं इसको solve किया अब मैं करते हूँ यह मेरी first equation वाली अब मैं करते हूँ 0 पो गया तो यसे भी 2b ही आएगी ठीक है 1 आ गया तो and delta e is close to omega 0 minus y 4b अगर मेरा molecule j-1 पे है and delta e is close to omega 0 minus 6b अगर मेरा molecule j- is close to 2 पे चला गया ठीक है ओके तो यहाँ पे हमें दोनों values में क्या common लग रहा है सब कुछ common है बजाए की plus और minus k plus indicate कर रहा है कि वो इस तरफ है minus indicate कर रहा है कि वो इस तरफ चला गया ठीक है तो यह सबसे important relationship है हमारा कि अगर मेरा molecule delta j वो वाली delta j plus 1 है delta j is close to plus 1 value value को selection rule को follow कर रहा है तो मेरी energy कुछ इस तरह से increase होएगी लेकिन अगर मेरी वो delta j is close to minus 1 को follow कर रहा है तो मेरा इस तरह से कुछ क्याएगी energy decrease करेगी लेकिन increase और decrease same extent से हो रही है अगर increase 6b से हो रहा है तो decrease भी 6b से ही हो रहा है ठीक है so guys विज़र तो हमारा topic complete होता है vibration spectroscopy का लेकिन इसके बाद आपके वुप में ब्रांच लिए है so call p qr branch थोड़ी important है कभी कोई question आजाता है तो इक बार करा देती है जादा मुश्किल नहीं है बिल्कुल easy से समझ लेना so guys मैं यहाँ पे लिखा है p qr branch में delta j is close to minus 1 delta j is close to plus 1 मतलब जो p value है वो मेरी minus 1 के लिए है और जो r value value है मेरी plus 1 को indicate करेगी ठीक है तो मतलब यहाँ पे हमने पे पढ़ा delta j is close to अगर मेरी जब minus 1 था तो मेरी energy के values के आई थी omega note मतलब center वाला omega note omega note में से 2 भी minus हो रहा था मतलब omega note में से 2 भी minus हो रहा था omega note में से 4 भी minus हो रहा था जब j 1 पे जा रहा था तो यहाँ से इतने तक के kap कितना हो गया omega note से P1 तक का gap 4 भी हो गया उसी तरह यहां से लेकि यहाँ तक का gap इतना हो गया 6 भी हो गया मतलब यह decrease हो रहा है minus हो रहा है मैं नहीं आपे R1, R2, R3 लेकर आपे मैंने P1 लिखा है बिल्कुल ईजी है अगर आपको समझ में आगया तो बहुत अच्छी बात है क्यों लिखा है मैंने आपे क्योंकि हमने कहा था कि जो मारी ट्राजिशन हो रही है जो मारी ट्राजिशन हो रही थी कि ये हमने zero पुट गया था यो कि पॉसीबल ही नहीं तो हमारे जीरो से लेके one में कोई transition होती ही नहीं है तो इसलिए मैंने यहां पे p not हम यहां पे नहीं लिखते क्या लिखते हैं p 1 लिखते हैं तो इसलिए हमारा जो p zero है नहीं होता लेकिन आश जरो होता है क्योंकि वहां पे तो ट्रॉंजिशिन हो रही थी ठीक है तो यहां भी हमारा गाइस कर्तम होता है वडरेशन स्पेक्टोपी तो नेक्स वीडियो भी हम करेंगी रिरमन स्पेक्त्ट्रोपी जो कि लास्ट होगा